दुखी मन मेरे सुन मेरा कैना वहाँ नहीं रहना जहाँ नहीं चैना दुखी मन मेरे अंखल मैं आपके साथ यहाँ पेट के पी सकता हूँ अगल आप बड़े उदास लग रहे हो हाँ बेटा दुकीत बात तो है मैं थोड़ा उदास हूँ थोड़ा गम है मुझे वो मिटाने के लिए या आया हूँ लेकिन बेटे मैं तो पच्चास साथ का हूँ मेरी तो उमर हो गई है तुम तो अभी जवान हो अभी से क्यों पिना शुरू किया अभी तो तुम्हारी जवानी है क्यों क्या दुक है क्या जवानी है दुक नहीं है अंकल लेकिन मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो फिर तो दुख की बाद तो होगी तो अभी से ही मैंने सोचा प्रेक्रिस कर लो बेटे पियो पियो बस दुख मिटाने का यही एक तरीका है अंकल वैसे आप एज से थोड़े बड़े लग रहे हो आपको कौन सी दुख की बात होगी इतना गम है दुख की बात तो है क्या करूं क्या सुनाओं जिंदगी में मेरे एक ऐसा वक्त मिता है जिससे मुझे बहुत दुख है नई तो बैटा मेरे अच्छी खासी दुखान थी मैं एक हजाम था बारबर साफ मेरा बारबर साफ था खुद का तुम भी आए होगे वो चव के वह याद गान रहा था, बहुत ग्राकी आती जाती थी, बहुत खुश था, लेकिन एक दिन एक सर्दार जी आया, सर्दार जी आया और आते दर्वाजे से मेरे को देखा और पूछता है, कितना टाइम लगेगा, तो मैंने इदर उदर देखा, तो 20-25 लोग बैठे थे, मेरे ग्राक जिनको बाल कटा दे थे, तो मैंने उससे कहा, दो गंटे तो लगे गे, फिर उसने कहा, कोई बात नहीं, और वो बैठ गया, बैठ गया, अखबार पड़ी, वो जो मेगेजिन है, वो पड़ी, चाए पिया, टीवी देखा, एक गंटा बीठ गया, फिर गेटा, वो उठके दर्वा आएगा, शायद गया होगा, आजू-बाजू में, फिर आएगा, नहीं आया, फिर कुछ दिलों के बाद, वो फिर संदार जी आया, और आके पूछता है, कितना टाइम लगेगा, फिर से मैंने इदर उदर देखा, मेरे पास दस बारा ग्राक बैठे थे, तो मैंने उससे कह जाए, एक गंटा तो लगेगा, एक गंटा तो फिर बैठ गया, फिर बैठ गया, फिर चाय पिया, मैगेजन पड़ा, आखबार पड़ा, टे. वी रे खा, यह बखी तो फिर बोट दिनों के बाद, वो फिर आया, फिर आया, फिर मुझे देखके बोलता है, कितना टाइम लगेगा, फिर मैंने आजू बाजू में देखे, मेरे पास तो अतनी कस्टमर थे, ने चार, पांच से से बेखे होगे, तो मैंने बोला, आज जल्दी हो जाएगा, अग्दा गंटे में हो जाएगा, तो मैं हैरान, ये क्या बात है, ये हमेश्च आता है, एक गंटा बैठता है, आदा गंटा बैठता है, आज चला गया, तो मुझे तब इसे डाउट हुआ, फिर ने बोला, ये तो सर्दार जी है, सर्दार जी तो कभी बाल कट्राते नहीं है, बरबन ना बेटा, सही बादना है तो सर्दार जी तो बाल कट्राते नहीं, फिर ये क्यों आया, तो मेरे मन में खायाद आया, लगता है ये टेररिस्ट हो, उसे तो पकारवाना चाहिए, तो मुझे ये समझो, बहुत शक हुआ, तो मैंने क्या क्या, अपने लड़के को बुलाया, बुला कालू, इदर आ और जा सर्दार जी का पिछा कर, लेकि ये सर्दार जी कौन है, किदर रहता है, किदर से आता है, किदर कुछ आता है, सब वालू करके आजा, तो फिर क्या हुआ, वो मेरा छोक्रा गया, और थोड़ी दिर के बाद आता है, बोलता है, कि साब जी, वो जो सर्दार जी है, किदर कुछ पता नहीं चला। लेकिन सब्सक्राफ यह पता चला कि वो किदर जाता है। मैंने पुछा तो बेटा है बता है, तो क्या बोलता है कि सआप जी वो आपके गर में जाता है। बबाएता、 मैं बहुत दुखी हुँ, बहुत परेशान हुई, बस यहीं पर बैठा-रा रखता हुँ, टाइम बिता रहा रहा हुद कि कब मुराएगे, मैं चना जाओंगा, बैठा अजी माथनी से दुखी ह потряс Danni, अधरता, बहुत ही का ही रहा है। अब बेटा बहुत देरी हो गही है पती बुझा और चलो आज़ा हम सो जाते है यहीं सो जाते हैं. न alerts अगल यहां पे कैसे सूगे जिसे इस बहुकि यह तो आप मार चलब है आप ऐसे हम पर सो जाओ गये? करता का ने ता टीक कर्दो मुझे नीद आती है मैं आमेसा कला अगर को अगर सुना है को तो आप घर जा कि स्योंगा कि अनुगे औगर जाओ авать अगर जाओ का कि नीफ्हे पर सद्दार जी हो तो इसलिए मगे ड़रता है आजार यही सो जाते हैं ौटार है सो stuk कि है वाले ही रेना, जहाले ही रेना